तो चलिए अगला लेसन है त्रिकोणमिति। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, आइए प्रश्न नंबर वन चलते हैं। कहता है साइन ए बराबर तीन बटा चार, तो कॉस ए का मान क्या होगा? तो जैसा कि आपको पता है कि साइन ए बराबर तीन बटा चार, तो यहाँ पर आपको पता है कि ये पी का वैल्यू है और ये एच का वैल्यू है, क्योंकि साइन थीटा बराबर होता है, यहाँ पर ए छूट गया, साइन ए, साइन थीटा बराबर होता है पी बटा एच। तो यहाँ पर बी का वैल्यू नहीं है, तो बी का वैल्यू पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लेंगे, H square minus P square. H का वैल्यू यहाँ पर दिया है फोर, तो फोर का स्क्वायर माइनस पी का वैल्यू थ्री का स्क्वायर। अब यहाँ से हल कर देंगे, चार चौके सोलह और तीन तिया नौ, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, सोलह में से नौ गया तो सोलह में से नौ गया तो कितना बचा, नौ, सेवन बचा, रूट सेवन। अब यहाँ पर देख लीजिए रूट सेवन का सिर्फ एक ही ऑप्शन है, root seven by four, option number four हो जाएगा। ऐसे आपको बता दें कि कॉस ए का फार्मूला होता है बी बटा एच, और बी का वैल्यू हम लाए रूट सेवन और एच का वैल्यू आपको पता है फोर है, तो यहाँ पर नीचे फोर लिख देंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर टू है साइन थीटा बराबर बारह बटा तेरह, बारह बटा तेरह। तो यहाँ पर देखिए बारह जो है ये पी का वैल्यू है और ये ए जो है एच का वैल्यू है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर बी का वैल्यू निकाल लेंगे और बी का वैल्यू जो आएगा वो आता है कितना, तो बारह और तेरह, तो रिलेशन इसका पाँच से होता है, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम से। जैसे आप निकाल लीजिएगा, यहाँ पर हम आपको एक निकाल के दिखा चुके हैं, इस प्रकार से इस फार्मूला से आप निकाल सकते हैं। तो कॉस थीटा बराबर होता है फार्मूला कॉस थीटा बराबर बी बटा एच, और बी का वैल्यू जैसा कि हम आपको बताएं कि पाँच आएगा और एच का वैल्यू पहले से दिया हुआ आपका तेरह, तो यहाँ तेरह यानी पाँच बटे तेरह, ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से, वही फिर से है कि साइन थीटा बराबर चार बटा सात, तो बताइए कॉस इंटू सेक और कॉट इंटू टेन का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से किस क्या होता है। तो देखो ऐसे प्रश्न को हल करने के लिए आप त्रिकोणमिति का तैयारी आप खूब अच्छा से कर चुके होंगे। तो यहाँ पर सीधा सीधा आपको हम बता देते हैं कि ये कॉस इंटू सेक जो होता है ना, इसका वैल्यू वन होता है। कॉस इंटू अगर सेक लिखा रहे तो वैल्यू वन, और कॉट इंटू टेन रहता है इसका वैल्यू वन। तो इसका वैल्यू वन हो गया, इसका वैल्यू भी वन हो गया। अब बीच में क्या है, प्लस है, तो वो एक जोड़ एक कितना होगा, ऑप्शन नंबर डी। इससे हमको कोई मतलब ही नहीं, ऐसे भी आप बना सकते हैं। ऑप्शन नंबर आपका कौन होगा, डी हो, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए ध्यान से, कह रहा है कि कॉस ए बराबर चार बटा पाँच, तो बोलो ये दिया है आपका बी का वैल्यू और ये है आपका एच का वैल्यू, और कॉसेक बराबर होता है एच बटा पी, एच बटा पी, तो यहाँ पर पी का वैल्यू तो है नहीं, तो चार देखिए तो इसका जो होता है ना ए पी का वैल्यू जो यहाँ पर निकालेंगे पी का वैल्यू तो वो थ्री आएगा, ठीक है, पी का वैल्यू निकालेंगे तो थ्री आएगा, H square minus B square अंदर रूट, तो बताइए पचे पच्चीस, चार चौके सोलह, घटाएंगे तो कितना आएगा जी, नौ आएगा, नौ का वर्गमूल तीन होता है, तो पी बराबर थ्री और एच बराबर आपको पहले से दिया हुआ फाइव, तो फाइव बाई थ्री आपका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अगला देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए, तो कौन सा सत्य है, ए का मान आपसे पूछा है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर हम बनाते हैं साइन टू ए बराबर यहाँ पर टू साइन ए दिया हुआ है, ठीक है। अब इसका देखिए साइन टू ए का फार्मूला होता है two sine A into cos A, ठीक है, अब बराबर टू साइन ए। अब यहाँ पर देखो टू साइन ए से टू साइन ए खत्म, यहाँ पर हो गया कॉस ए, कॉस ए। अब यहाँ कुछ ना तो वन है। अब यहाँ आप जानते हैं कि कॉस ए, तो कॉस में वैल्यू जो होता है एक किसका मान होता है, तो कॉस यहाँ पर जो वैल्यू जो एक होता है ये कॉस नब कॉस जो है जीरो डिग्री का मान होता है। कॉस किसका मान होता है, जीरो डिग्री का। अब कॉस इक्वल कॉस, तो ए बराबर कितना है, जीरो डिग्री, तो ए बराबर ऑप्शन नंबर चार जीरो डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सेक थीटा बराबर क्या होता है, तो सेक थीटा जो होता है कॉस का उल्टा अभी हम आपको बता रहे थे यहाँ पर है ना, कॉस सेक एक दूसरे का अपोजिट होता है, इसीलिए तो कट के वन हो जाता है, तो सेक बराबर वन बाई कॉस होगा, सेक बराबर वन बाई कॉस होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न में आ जाते हैं। यहाँ पर आपको देखिए जैसे सेक सत्तर है और यहाँ है साइन बीस है, ठीक है, यहाँ पर कॉस बीस है और कॉसेक सत्तर है, तो आपसे पूछ रहा कौन सा वैल्यू होगा। तो चलिए देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, ये साइन बीस जो है ना, साइन बीस, तो साइन बीस को हम यहाँ पर क्या करेंगे, बदल देंगे। तो साइन बीस को जब हम यहाँ पर बदलेंगे तो यहाँ पर होगा कॉस सत्तर, ठीक है, और यहाँ पर देखिए ध्यान से कॉस बीस है तो यहाँ पर हो जाएगा साइन सत्तर, साइन सत्तर। अब आपको पता है कि कॉस सत्तर इंटू सेक सत्तर इजकल टू होता है वन, और इसका जो होता है साइन इजकल टू कॉसेक, इसका भी वैल्यू होता है वन, तो हो जाएगा वन और बीच में plus one, one plus one होगा कितना, दो, तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। अगला है, कहता है कि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा, तो थीटा का वैल्यू बताइए। तो सीधा सीधा आपको पता है कि साइन 45 और कॉस 45 का वैल्यू वन बाई रूट टू होता है, तो दोनों थीटा का वैल्यू इक्वल होगा 45 डिग्री।
टेन ए का मान आपसे पूछ रहा है, देखिए ये फार्मूला आपको पूछता है, तो टेन ए का मान आपसे पूछ रहा है, तो टेन ए का मान किसका होता है, तो कॉट नब्बे माइनस ए बराबर टेन ए, ऑप्शन नंबर आपका एक सही हो जाएगा। अगला पूछ रहा है सेक स्क्वायर माइनस वन, तो कि सेक स्क्वायर माइनस वन का होता है, तो टेन स्क्वायर, ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल सही है, सब फार्मूला है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या कर रहा है, कह रहा है nine sec square minus nine tan square, तो इसमें कॉमन आप ले लीजिए, ये दोनों आप देख रहे हैं ना, दोनों में नाइन मिल रहा है, तो नाइन कॉमन लेंगे तो हो जाएगा sec square theta minus tan square theta. आपको पता है sec square theta minus tan square theta is equal to one, तो इसका वैल्यू सीधा वन हो गया, तो सिर्फ और सिर्फ बचा नाइन, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न कहता है निम्न में कौन कॉस थीटा बराबर होगा, तो कॉस थीटा बराबर होता है one minus sine square theta, यहाँ पर थीटा छूट गया, one minus sine square theta के अंदर रूट, ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही होगा। टेन साठ का वैल्यू होता है रूट थ्री। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, कॉस एक डिग्री है, कॉस दो है, कॉस तीन है, इसी तरह से कॉस नब्बे तक गया है। और जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर अब इसको हम तोड़ेंगे तो कैसे तोड़ेंगे, तो चलिए यहाँ पर आपको मालूम है कि कि कॉस नब्बे का वैल्यू जो होता है जीरो, इसका वैल्यू होता है जीरो, और सब देखिए एक दूसरे सब में यहाँ मल्टीपल है, तो सब बताइए जीरो जब सब में गुना होगा तो सबको जीरो बना देगा ना, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन हो जाएगा, एक ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा अब यहाँ पर देखिए ध्यान से इसको अब हल करते हैं, ठीक है, तो इसको हल करेंगे तो चलिए आ जाइए, वो टू है तो टू लिख देंगे, टेन तीस का वैल्यू होता है तो टेन तीस का वैल्यू एक बटा कितना होता है, तो होता है रूट थ्री होता है। नीचे आ जाएंगे तो वन प्लस टेन तीस का वैल्यू वन बटा रूट थ्री का स्क्वायर कर देंगे, आगे चलते हैं ऊपर गुना कर देंगे तो दो बटा रूट थ्री हो जाएगा, फिर भागा लगाएंगे, नीचे करेंगे तो वन हो जाएगा, नीचे इसको तोड़ेंगे तो हो जाएगा एक बटा थ्री, रूट हट जाएगा। अगला लाइन में फिर चलते हैं आगे, ऊपर लिखेंगे दो बटा रूट थ्री वैसे ही, नीचे एलसीएम लेंगे थ्री तो हो जाएगा थ्री प्लस वन हो जाएगा। अब यहाँ पर आगे आ जाएंगे, दो बटा हो जाएगा रूट थ्री, गुना करेंगे तो तीन चल जाएगा ऊपर और चार आ जाएगा नीचे, दो से काटेंगे दो दूना चार, तो हमारे पास आया थ्री बटा टू रूट थ्री। अब यहाँ पर देखिए कोई ऑप्शन नहीं है, सब डिग्री मारा है, तो इसको कुछ नहीं करना है, करना है क्या, नीचे का परिमेयकरण कर देंगे, ऊपर भी रूट थ्री से गुना कर देंगे तो थ्री रूट थ्री और नीचे आ जाएगा कितना, दो गुना तीन, ये से ये खत्म हो जाएगा तो हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। अब रूट थ्री बाई टू जो होता है किसका वैल्यू होता है, तो साइन साठ का मान होता है रूट तीन बटा दो, रूट तीन बटा दो साइन साठ, यानी ऑप्शन नंबर आपका पहला ही सही है।
अब देखो ध्यान से अगला प्रश्न है, one plus tan square is equal to होता है सेक स्क्वायर ए। अब बटा वन प्लस कॉट स्क्वायर होता है कौसेक स्क्वायर, कौसेक स्क्वायर ए। अब ये दोनों को बदल दो। अब यहाँ पर देखो सेक स्क्वायर होता है वन बटा कॉस स्क्वायर, वन बटा कॉस स्क्वायर, और नीचे कॉसेक स्क्वायर बड़ा होता है वन बटा साइन स्क्वायर, वन बटा साइन स्क्वायर ए। अब इसको पलटिएगा तो साइन चल जाएगा ऊपर और कॉस आ जाएगा नीचे, तो साइन ऊपर कॉस नीचे होता है टेन का वैल्यू, तो टेन स्क्वायर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए ध्यान से कह रहा है कि टू कॉसेक स्क्वायर साठ डिग्री का मान कितना होगा। तो चलिए इसको हल करते हैं यहीं पर। आइए यहाँ पर टू का टू लिख दिए। अब अच्छा कॉस साठ, कॉस साठ का वैल्यू होता है साइन तीस का उल्टा, तो यहाँ पर होगा एक बटा दो। अब पावर कितना है दो, तो पावर दो कर देंगे, हो जाएगा दो गुना एक बटा दो गुना एक बटा दो, दो से दो काटेंगे हमारा आंसर आएगा एक बटा दो, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कह रहा है, यहाँ पर पाई बटा थ्री दिया है, तो आपको पता होना चाहिए कि साइन जो है ना और यहाँ पाई जो है, तो पाई का मान होता है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, और नीचे थ्री है तो तीन से काटेंगे, तीन छः अठारह यानी साठ बार, अर्थात साइन साठ डिग्री आया, और साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू, तो ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही है, रूट थ्री बाई टू इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न का आंसर देखिए ध्यान से, थ्री थीटा इंटू नाइन्टी है, तो तीन से काटिए पहले इसको, तो तीस तिया नब्बे यानी थीटा is equal to क्या डिग्री, तीस डिग्री, तो यहाँ पर थीटा यहाँ पर तीस डिग्री भर दीजिए, तो कॉस तीस का मान कितना होता है, तो कॉस तीस का मान होता है root three by two, option number B बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा ये वाला सवाल देखो अभी हम जस्ट तुरंत हल किए थे, तो इसमें हल किए थे तो आपको पता था कि उसमें आंसर जो आ रहा है ये ज़ीरो डिग्री आता है, एक पहला ऑप्शन आ रहा था, ठीक है, तो देख लेना पीछे। अगला प्रश्न देखिए जैसे कह रहा है कि निम्न में से किसका एक वन बटा रूट थ्री के बराबर है, तो वन बटा रूट थ्री जो होता है टेन तीस का वैल्यू होता है। अब देखो टेन का इसमें तो एक ही गो है, तो इसमें देखो पाई की जगह पर एक सौ अस्सी भरते हैं, यहाँ पर देखो टेन पाई की जगह एक सौ अस्सी अब बटा तीन, तीन से काटो कई बार में होता है तीन छक अठारह, तीन छक अठारह, तो यहाँ तो ये साठ डिग्री आ गया। और टेन साठ का मान कितना होता है, टेन साठ का मान होता है रूट थ्री, रूट थ्री, तो रूट थ्री तो है नहीं, यानी इसका उल्टा जाना पड़ेगा। तो चलिए और किसी में मान भर के हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए किसी में भी मान भरेंगे तो इसका नहीं आएगा वैल्यू, तो अर्थात हम क्या करेंगे ना कि पाई जो देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये कॉस नहीं बल्कि यहाँ पर कॉट इसको बना देंगे, तो पर भी हमको लगता नहीं आएगा, है ना। इसको भी अगर हम बना दें कॉस तो तीस रूट थ्री ही आएगा, अर्थात हमको क्या करना पड़ेगा, ये छः हटाना पड़ेगा। ये देख रहे हैं ना छः, ये छः को हटाइए। तो आइए ध्यान से, तो यहाँ पर देखिए ध्यान से कॉट जो है एक सौ अस्सी बटा थ्री, तीन से काटिए, तीन छः के अठारह साठ, यानी कॉट साठ का वैल्यू कितना होता है तो वन बटा रूट थ्री, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर छः जो था ना ये मिसप्रिंट था ये ऑप्शन में, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ध्यान से, कहता है साइन स्क्वायर अट्ठारह प्लस साइन स्क्वायर बहत्तर। तो यहाँ पर देखो ध्यान से, ये बहत्तर डिग्री है ना, इसको हम हटाएंगे तो यहाँ पर बन जाएगा कॉस स्क्वायर अट्ठारह डिग्री। तो साइन स्क्वायर अट्ठारह degree plus cos square अट्ठारह डिग्री का वैल्यू होता है वन, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कॉस स्क्वायर चालीस और साइन स्क्वायर पचास, साइन स्क्वायर पचास का वैल्यू आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, अब इसको कैसे हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, ये कॉस है और ये साइन है, तो दोनों को जानते हैं साइन ही रहने दीजिए, दोनों को साइन या दोनों को कॉस रहने दीजिए, तो दोनों को साइन ही कर देते हैं, ठीक है। दोनों को साइन करेंगे तो साइन स्क्वायर चालीस, और इसको तोड़ के बनाइएगा तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर चालीस, कॉस स्क्वायर चालीस। अब साइन स्क्वायर चालीस और कॉस स्क्वायर चालीस का वैल्यू जो होता है एक होता है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिसप्रिंट है। आगे देखिए यहाँ पर कह रहा है कि कॉस ए बराबर एक्स, तो साइन ए का वैल्यू कौन, तो साइन ए बराबर फार्मूला होता है अंदर root one minus cos square A. अब यहाँ पर देखिए वन माइनस कॉस ए का वैल्यू एक्स है, तो यहाँ एक्स रख देंगे तो एक्स स्क्वायर, तो one minus x square अंदर रूट, ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखो ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है ये देखो cos A plus cos B, sine A plus sine B, और यहाँ पर देखो ध्यान sine A into sine B है, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर क्या है प्लस है, तो क्वेश्चन में माइनस होगा कॉस ए माइनस बी, ठीक है। ये ए का स्थान पर है, बी के स्थान पर है, तो अगले कॉस ए के स्थान पर कितना है साठ है, माइनस यह बी के स्थान पर तीस, तो बच गया कौन सी कॉस तीस डिग्री। तो कॉस तीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है तो रूट थ्री बाई टू। अब देखिए root three by two option number क्या है, यहाँ पर है। अगर आप ऐसे नहीं बनाते हो, अगर आप ऐसे नहीं बनाते हो तो चलो पूरा डिटेल ही हल कर लेते हैं, आ जाओ। कॉस साठ डिग्री इंटू कॉस तीस डिग्री प्लस साइन साठ डिग्री इंटू साइन तीस डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो ध्यान से, कॉस साठ, तो कॉस साठ का वैल्यू कितना होता है, तो ये आपका हो जाता है एक बटा दो। कॉस तीस का वैल्यू कितना होता है तो root three by two plus sine साठ का वैल्यू कितना होता है तो रूट थ्री बाई टू, और साइन तीस का वैल्यू होता है एक बटा दो।
अब एलसीएम ले लेते हैं। अब यहाँ पर देखो दो दूनी चार है, इहो दो दूनी चार है, तो यहाँ पर सीधा सीधा जो है चार लसा ले लीजिए चुपचाप, तो यहाँ बच जाएगा रूट थ्री और यहाँ भी बच जाएगा कितना जी, तो रूट थ्री। अब जोड़िएगा तो हो जाएगा टू रूट थ्री और नीचे चार, दो से काटिए दो दूना रूट थ्री बाई टू ही आपका आंसर आया ना। तो ये फार्मूला एक तरह का लिखा हुआ है कि कॉस ए माइनस बी बराबर cos A into cos B plus sine A into sine B, ठीक है। तो इसे भी बनाइए चाहे लॉन्ग से बनाइए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए अगला आते हैं त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग से, ठीक है। यहाँ पर देखिए कर रहा है बारह मीटर ऊंचे खंभे, तो बारह मीटर ऐसे ऊंचा दे देंगे, ये ऊंचाइया हो गए बारह। पड़ रही छाया की लंबाई, छाया की लंबाई आपका ऐसे हो गया four root three, four root three. तो कहता उन्नयन कोण ज्ञात करिए थीटा, ये वाला आपसे पूछ रहा है थीटा बराबर कितना होगा। तो आपसे एगो बात कहें, देखिए ध्यान से, थीटा के सामने लंब होता है, अगर लंब है बड़ा तो थीटा बराबर साठ डिग्री, कै डिग्री, साठ डिग्री। थीटा बराबर कै डिग्री, तो थीटा बराबर साठ डिग्री मार दीजिएगा, ठीक है। अगर थीटा के सामने लंब है बड़ा तो साठ डिग्री, अगर थीटा के सामने लंब है छोटा तो तीस डिग्री। ऐसे आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा है, चलिए तो यहाँ हल करके देख ही लेते हैं। आइए चलिए, टेन थीटा बराबर लंब बराबर कितना बारह, आधार बराबर कितना है तो चार रूट थ्री। अब ये देखिए ध्यान से, चार से काटेंगे तो चार तिया बारह। अब यहाँ पर होगा टेन थीटा बराबर थ्री बटा रूट थ्री। अब आर एच एस में क्या करिए, इसको परिमेयकरण करिए, तो तीन बटा रूट थ्री और ऊपर नीचे क्या करेंगे रूट थ्री से गुना, तो थ्री रूट थ्री और नीचे देखिए तीन आएगा तो तीन से तीन खत्म। अब बोलिए टेन साठ का मान होता है रूट थ्री की नहीं, बोल रहे थे ना आपको टेन साठ का मान रूट थ्री। तो चलिए क्लियर हो गया ये। अगला देखिए ध्यान से, कहता है किसी मीनार की ऊंचाई, चलिए आइए, ये की है मीनार है, कुछ यही है मीनार है, ठीक है, ये मीनार है, मीनार की ऊंचाई है दस मीटर, ठीक है। उन्नयन कोण है पैंतालीस डिग्री, मतलब कि यहाँ पर कै डिग्री बनता है पैंतालीस। तो कह रहा है छाया के देखिए पैंतालीस रहेगा तो ये दोनों आपस में क्या रहेगा बराबर, अगर ये दस है तो छाया भी दस, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न है, कह रहा है भूमि के एक बिंदु से मीनार के पैर से तीस मीटर दूर पर, देखिए ध्यान से, जमीन पर ना, जमीन पर एक, जैसे ऐसे जमीन है तो जमीन पर एक बिंदु से, ठीक है, कहता है भूमि पर एक बिंदु से मीनार के पैर से, तो चलिए मीनार के पैर से, तो मीनार का पैर यहाँ पर है, यहाँ से कै मीटर दूर कह रहा है, तो कह रहा है कि तीस मीटर दूर उन्नयन कोण, माने मीनारवा का कोण बन रहा है जैसे तीस डिग्री, तो कह रहा है मीनार की ऊंचाई ज्ञात करें, तो देखिए तीस डिग्री बना ना जी, तीस डिग्री बना और तीस मीटर दूर है, तो हाइटवा आपसे पूछ रहा है, ये वाला हाइट पूछ रहा है, ठीक है।
तो हाइट पूछेगा तो सीधा सीधा अगर थीटा छोटा करना है तो इसको सीधा सीधा जानते क्या करेंगे, रूट थ्री से भागा कर देंगे इसमें। लेकिन चलिए ना, आपको तो विश्वास से नहीं होता तो फिर से बनाते हैं। टेन तीस डिग्री बराबर एच का मान है एच बटा तीस, एच बटा तीस यानी पी बटा बी होता है, जानवे करते हैं। टेन तीस का मान होता है एक बटा रूट थ्री और ये है एच बटा तीस, एच बटा तीस। अब यहाँ पर देखिए भागा तेने ऊपर में आ जाएगा, क्रॉस गुना कर लिए तीस बटा रूट थ्री बराबर एच। अब इसको देखिए ध्यान से हल करते जाइए, तो हल करिएगा तो आपको आएगा, देखिए परमेकरण कर दिए तीस बटा रूट थ्री, ऊपर भी रूट थ्री और नीचे भी रूट थ्री, तो ऊपर में देखिए आपको आएगा तीस रूट थ्री और नीचे तीन आएगा बराबर एच, तीन से काटिए दस यानी होगा दस रूट थ्री बराबर एच, यही आपका आंसर होगा। तो एच बराबर देखिए आपका फर्म कौन आ गया, तो ऑप्शन नंबर आपका बी आ गया, दस रूट थ्री आ गया, ठीक है। कहता है यदि सूरज की किरण, देखिए ये वाला थोड़ा सा लंबा जा रहा है इसीलिए इसको चलिए हल करते हैं, ठीक है। देखिए जी यहाँ पर ना वीडियो हो गया था पाउस, ठीक है, वीडियो हो गया पाउस। यहाँ पर सबसे 45 डिग्री वाला इधर बनाए हैं, ठीक, और 60 डिग्री से यहाँ पर आपका चले छोटा त्रिभुज में, ठीक है। परमेकरण देखो यहाँ पर कर दिए हैं यहाँ पर, तो एक बार देख लीजिएगा इसको, ठीक है। उतना देर हम विकार बक ही रहे थे। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन एक भी नहीं है, तो यहाँ पर जो है ना देखिए रूट थ्री यहाँ पर थ्री होना चाहिए, ठीक है, तब ऑप्शन नंबर आपका सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए कहता उन्नयन कोण और अवनमन कोण में क्या संबंध होता है, तो दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है, दोनों में बराबरी का संबंध होता है। कहता है एक मीटर, एक मीनार से, एक मीनार से 100 मीटर दूर स्थित बिंदु पर जमीन का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। अब यहाँ पर देखो ध्यान से गौर से, ठीक है, ऐसे मीनार है, ठीक, एक जमीन से कितना है 100 मीटर दूर, 100 मीटर दूर, ये 60 डिग्री कोण बनाता है, तो एच बराबर आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो एच बराबर पूछ रहा है तो यहाँ पर से वही चलेंगे, टेन साठ डिग्री बराबर एच बटा सौ, एच बटा सौ। टेन साठ का मान कितना होता है जी, तो टेन रूट थ्री होता है, और यहाँ एच बटा सौ, इन्हें भागा तो इन्हें क्या हो जाएगा जी, गुना हो जाएगा, तो एच बराबर हो जाएगा सौ रूट थ्री, यानी ऑप्शन नंबर आपका कौन सही है, तो चलिए देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। तो हो जाएगा सौ रूट थ्री, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न है, कह रहा कि सेवन सेवन यदि सेवन नंबर, यदि एक उदर्ग खंभे की छाया की लंबाई, ऐसे उदर्ग खंभा है और ये छाया है, ये वाला आपका करते हैं छाया, कहता खंभे की लंबाई के रूट थ्री गुना है, खंभे की लंबाई के रूट थ्री गुना, अगर ये एक है तो इसका लंबाई है रूट थ्री है, तो आपसे यही वाला पूछ रहा है ये थीटा, तो आप बोलो ना वन बटा रूट थ्री टेन में कै डिग्री का मान होता है, तो टेन में तीस डिग्री का मान होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन होगा, बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
चलिए अगला नंबर देखिए, प्रश्न नंबर एट क्या कर रहा है कि एच वन और एच टू, ठीक है, दो गो मीनार है, तो एच वन देखिए साठ डिग्री पर बना रहा है तो ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है, और ये दोनों के बीच की दूरी ये छोटा हो जाएगा, ठीक, दोनों के मध्य बिंदु, तो ये बनाता है साठ डिग्री, इस पर कौन बनाता है, और ये इस पर बनाता है तीस डिग्री का कोण, इसे हम एच वन कहेंगे, इसे एच टू कहेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखो ध्यान से, यहाँ से यहाँ तक था पूरा लंबाई एक्स, तो ये हो गया एक्स बाई टू, ये भी हो गया एक्स बाई टू, आधा आधा हो गया, ठीक है। अब यहाँ से देखिए ध्यान से एच वन और एच टू का, एच वन बटा एच, एच वन बटा एच टू का मान ज्ञात करते हैं। तो यहाँ से आप देखिए ध्यान से चल दीजिए, थोड़ा सा चाहिए लंबा हल्का से लिख के हल करेंगे तो आपको समझ में बढ़िया से आएगा। तो सर चलेंगे, टेन साठ डिग्री का वैल्यू एच वन बटा एक्स बटा दो, ठीक, टेन साठ का वैल्यू होता है रूट थ्री, ये एच वन बटा एक्स बटा दो, ये इधर भागा तो इधर जाके गुना हो जाएगा, और गुना करेंगे तो हो जाएगा रूट थ्री इंटू एक्स बटा टू, बाकी बचा एच वन, ठीक है। उसी प्रकार से तीस डिग्री वाले में हल कर लेंगे, छोटा वाला में, तो हो जाएगा टेन तीस डिग्री बराबर हो जाएगा एच टू बटा एक्स बटा दो। अब बताइए ये होता है टेन तीस का मान होता है एक बटा रूट थ्री, और ये होता है एच टू बटा एक्स बटा दो, ये इधर भागा तो इधर चल जाएगा ऊपर गुना में, तो एक्स ऊपर हो जाएगा, नीचे टू रूट थ्री आ जाएगा, ये हमारा एच टू आ गया, ठीक है। अब दोनों का कहता है बटा करने के लिए एच वन बटा एच टू, तो बोलिए एच वन का वैल्यू तो ये है, तो मान भर दीजिए ना, रूट थ्री एक्स बटा टू, और पूरा भागा का लाइन, और एच टू का मान कितना है एक्स बटा टू रूट थ्री। बोलिए एक्स से एक्स ऊपर ख़त्म, ठीक है, ये दो से दो जो है नीचे ख़त्म। अब ये जो ऊपर गुना जाके होगा, ऊपर गुना हो जाएगा तो ऊपर में हो जाएगा थ्री और रेशियो नीचे वन बचेगा, यानी तीन अनुपात एक इसका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक में देखिए ध्यान से आपका क्या है, तीन अनुपात एक, ऑप्शन नंबर एक है। क्लियर है, देख लीजिए एक बढ़िया से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ध्यान से कह रहा है कि सूर्य का उन्नयन कोण जब सीधे खड़े खंभे की छाया की ऊंचाई के बराबर हो, ऊंचाई के बराबर, तो जैसी ऊंचाई और आधार दोनों बराबर हो तो 45 डिग्री का एंगल बनता है। कहता है एक 60 मीटर ऊंचे खंभे छाया की छाया जमीन पर इतना मीटर लंबी है, ठीक है, जमीन पर इतना, देखिए ऊपर ध्यान दीजिए, ऐसे आपसे पूछा ना तो जमीन पर छाया है टू रूट थ्री और ये है छः मीटर, कै मीटर है, तो आपसे ये थीटा पूछ रहा है उन्नयन कोण, तो आपको बोले थे ना अगर थीटा के सामने भुजा बड़ा है तो सीधा मारिएगा साठ डिग्री, अगर भुजा सामने बड़ा है तो सीधा मारना है क्या डिग्री, साठ डिग्री, ठीक है।
आगे देखिए ध्यान से कह रहा है कि किसी खंभे की पाद से, किसी खंभे की पैर से, तो यहाँ देखिए खंभा है, खंभा के पैरवा से कई मीटर, बीस मीटर दूर, बीस मीटर दूर। कहता है उस स्थित बिंदु पर उस खंभे के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री है। ये वाला जो है आपका जो है थीटा कै डिग्री है, तीस डिग्री यहाँ पर है। तो खंभे की ऊंचाई आपसे पूछ रहा है एच बराबर, तो यहाँ फार्मूला चल देंगे टेन तीस डिग्री बराबर एच बटा बीस, एच बटा बीस। तो टेन तीस का मान होता है वन बटा रूट थ्री, आई एच बटा ये बीस, बीस जो है तो इन्हें जाके ऊपर गुना हो जाएगा, तो इसी में ऊपर गुना कर देते हैं, तो एच बराबर हो जाएगा बीस बटा रूट थ्री, बीस बटा रूट थ्री। अब देखिए रूट में आंसर नहीं दे रहा है, तो ये ऊपर नीचे क्या करेंगे, परमेयकरण कर लेंगे, तो हो जाएगा बीस रूट थ्री या नीचे हो जाएगा थ्री। अब इसी को देखिए ध्यान से हल कर लेते हैं तो कितना आंसर आता है, यानी लगभग जो है आपका ग्यारह पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो अगला प्रश्न कह रहा है कि पाँच मीटर ऊंचे भवन की छाया की लंबाई पाँच मीटर ही है, तो बोलो लंबा भी पाँच और ये छाया भी पाँच, तो ऐसी स्थिति में थीटा बराबर कितना, पैंतालीस डिग्री। कहता है अगर वृक्ष की छाया की लंबाई वन बटा रूट थ्री गुना हो, छाया की लंबाई जो है वन बटा रूट थ्री गुना है, तो बताइए कि सूर्य का उन्नयन कोण कितना होगा। तो देखिए छाया की लंबाई का मतलब नहीं समझें, ऊपर में अगर एक है तो ये वाला रूट थ्री है, तो ऐसी स्थिति में कै डिग्री बनेगा, तीस डिग्री, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। इसका आंसर तीस नहीं होगा जी, इसका आंसर होगा साठ डिग्री, समझे। वन बटा रूट थ्री गुणन कर रहा है, और ये वाला एक है तो एक वाला रूट थ्री, तो हल इसका करिएगा तो साठ डिग्री आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि अगर छाया और लंबाई जो यहाँ देखिए दिल है एक अनुपात रूट थ्री, तो एक अनुपात रूट थ्री होता है एक बटा रूट थ्री, तो टेन कितना का होता है तीस डिग्री का मान ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। एक मीनार के पैर से इतना मीटर दूर पर इसे एक बिंदु का उन्नयन कोण तीस डिग्री है, मीनार के पैरवा से जो है पचास रूट थ्री है, और ये हमसे पूछ रहा है थीटा का मान, ठीक है। तो ये एच है समझिए, तो यहाँ से हम चलो चल देंगे टेन थीटा बराबर एच बटा पचास रूट थ्री, तो यहाँ बोलिए टेन थीटा का थीटा आप रहने दीजिए, और ये आपका जो है देखिए ध्यान से, अच्छा तीस डिग्री ये वाला देल ना था आपका, तो तीस डिग्री यहाँ पर भर दीजिए टेन तीस डिग्री, तो टेन तीस का मान डायरेक्ट लिखिए ना, क्या उतना लिखिएगा, टेन तीस का मान वन बटा होता है रूट थ्री और एच बटा हो जाएगा पचास रूट थ्री। अब रूट तीन से रूट तीन खत्म, यहाँ पर ऊपर जाएगा तो कितना बचेगा, कितना बचेगा? सिर्फ और सिर्फ पचास। तो एच बराबर सीधा सीधा पचास आंसर, पचास मीटर, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलो अगला प्रश्न कह रहा है अर्धवृत्त का कोण क्या होता है? तो अर्धवृत्त का कोण जो होता है वह 90 डिग्री का नहीं समकोण होता है। कैसा होता है? समकोण होता है। कहता है वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसकी व्यास कहलाती है। किसी वृत्त पर स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा कितने बिंदु को स्पर्श करता है? तो केवल और केवल एक बिंदु को स्पर्श करता है। सभी वृत्त क्या होते हैं? तो सभी वृत्त जो होते हैं समरूप होते हैं। दो भिन्न त्रिज्याओं वाले वृत्त हमेशा क्या होंगे? तो समरूप होंगे। अलग अलग त्रिज्या वाले दो वृत्त समरूप होंगे। यदि कोई रेखा वृत्त को सिर्फ एक बिंदु पर स्पर्श करता है तो वह रेखा स्पर्श रेखा कहलाता है। अगला प्रश्न है किसी वृत्त पर बाहरी बाहरी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या जो है वह कितनी होगी? तो दो होती है। कितनी होती है? दो होती है। कहता है कि एक रेखा जो वृत्त को दो भिन्न बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है उसे हम क्या कहेंगे? दो भिन्न बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी उसे हम क्या कहेंगे? तो उसे हम कहेंगे छेदक रेखा कहेंगे। क्या कहेंगे? छेदक रेखा कहेंगे। अगला प्रश्न है, देख लीजिए ध्यान से, कह रहा है किसी त्रिभुज के तीनों लंब के मिलान बिंदु को कहा जाता है, तो लंब केंद्र कहते हैं। तीनों मिलान बिंदु, लंब के मिलान बिंदु को लंब केंद्र कहेंगे। किसी वृत्त की जीवा की लंबाई, किसी वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर हो तो जीवा के द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण कै डिग्री का होगा? ये इसे सर्किल है, ये जीवा है और ये त्रिज्या है आपस में बराबर, तो ये बराबर ये ये, तो तीनों होगा का समबाहु त्रिभुज, तो केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनेगा। कितना डिग्री बनेगा? 60 डिग्री का कोण। अगला प्रश्न है वृत्त का केंद्र ओ है, बिंदु P से खींची गई दो स्पर्श रेखा P और PB है, एक दूसरे को 80 डिग्री पर झुकाती है, तो PO का मान, तो जी आइए बना लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से ऐसे लेते हैं और यहाँ से ऐसे स्पर्श रेखा खींच दिए यहाँ पर। कहता है केंद्र इसका O है तो वो नाम दे दिए हैं, और यहाँ पर देखिए P बिंदु से खींचा गया है, ऊपर में A है तो नीचे B है। अब देखिए ध्यान से, इसको हम ऐसे मिलाएंगे, ऐसे मिलाएंगे, आपको पता होना चाहिए ये 90 डिग्री होता है, ये भी 90 डिग्री होता है और ये है 80 डिग्री। अब देखिए पूछ के रहा है P O A, P O A, P O A, तो देखो ऐसे कर लेंगे, तुमसे ये वाला एंगल पूछा है एक्स का मान, ठीक है।
तो यहाँ पर से देखिए ये अस्सी है तो सामने ये पूरा सौ डिग्री होगा और सौ का आधा आपसे पूछा पचास डिग्री, ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा पचास डिग्री। अगला प्रश्न है, कहता है यदि किसी बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई चौबीस है तो यदि P से केंद्र की दूरी पच्चीस है तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करें। आइए ये देखिए ध्यान से, ऐसे है और ये बिंदु से खींचा गया मान लीजिए P से, तो इसकी लंबाइया है चौबीस और केंद्र से एक दूरिया है आपका पच्चीस। तो देखिए यहाँ पर नाइन्टी डिग्री कोण बन गया। तो देखिए कर्ण है, ये आधार है, तो आपसे लंब पूछ रहा है, तो त्रिज्या का वैल्यू निकालेंगे तो अंदर रूट पच्चीस का स्क्वायर माइनस चौबीस का स्क्वायर, तो पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस और चौबीस का स्क्वायर होता है कितना पाँच सौ छिहत्तर। तो चलिए कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस घटाओ पाँच सौ छिहत्तर, पंद्रह में से छः गया बाकी नौ, यहाँ बचा कितना जी तो ग्यारह सात चार उनचास बचेगा, उनचास का वर्गमूल कितना होता है सेवन, यानी ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। कहता है तीन मीटर त्रिज्या वाले वृत्त पर किसी बाहर के बिंदु ए से स्पर्श रेखा की लंबाई चार है तो केंद्र से दूरी बताइए। देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन है, तीन मीटर देखिए तीन सेंटीमीटर त्रिज्या हो गया, अब बाहरी ऐसे गया ऐसे बिंदु से, ठीक है, तो एक लंबाई चार है एक तीन है, तो बताइए न जी इन नब्बे डिग्री समय कर्ण का लंबाई पाँच नहीं होगा, तो पाँच ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। कहता है दो स्पर्श रेखा जब हम खींचते हैं ना किसी सर्किल के बाहर के बिंदु से दो स्पर्श रेखा तो दोनों स्पर्श रेखा की लंबाई आपस में बराबर होता है, समझे कि नहीं, दोनों के क्या होता है, अगर ये वाला है आठ तो ये वाला भी आठ होगा, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा आठ सेंटीमीटर। अगला लेसन देखिए ध्यान से आ जाइए, कह रहा है यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल जो है दोनों बराबर है, परिमाप हो गए टू पाई आर और क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर। अब यहाँ से त्रिज्या पूछ रहा है, ये आर है एक तो यहाँ पर एक खत्म, ये पाई से पाई खत्म, are is equal to जो होगा दो मात्रक, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौवालीस मीटर परिधि वाले वृत्त की त्रिज्या, बोलिए टू पाई आर परिधि होता है, आई देल है हमारा कितना चौवालीस, दो से काटिए तो कई बार में हो गए बाईस बार में, पाई का मान होता है बाईस बटे सात इंटू are is equal to बाईस, बाईस से बाईस काटिए तो are is equal to हो जाएगा सेवन, यानी ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी, बिल्कुल सही आंसर। कहता है दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो त्रिज्या का अनुपात जैसे ही पूछेगा ना तो इसका वर्गमूलवा निकाल दीजिए, तो एक्स स्क्वायर अनुपात है बाई स्क्वायर, वर्गमूल जब इसका करिएगा आप तो हो जाएगा एक्स अनुपात बाई, तो देखिए ऑप्शन में कहाँ है एक्स अनुपात बाई, ऑप्शन नंबर एक है एक्स अनुपात बाई। कहता है दो वृत्तों की परिधियों का अनुपात इतना है तो त्रिज्या, देखिए परिधि जो रहेगा वही त्रिज्यो होगा, तो जो सवाल है ना वही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला है कि वृत्त की परिधि निम्नलिखित में से किसके बराबर है, तो वृत्त की परिधि बराबर होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर देखिए answer two pi R, option number ये है, देखिए ना टू पाई आर क्या पूछने का तरीका है, टू पाई आर. अगला देखिए ध्यान से कहता है यदि किसी वृत्त की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो पुराने और नए वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ठीक है, इन्हें हम लिख देते हैं पुराना, इन्हें है नया वृत्त के बारे में, ठीक है। अब देखिए निकालते हैं, अगर ये पुराना में अगर त्रिज्या मानते हैं आर तो क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, और नयका में करता है त्रिज्या आधा कर दीजिए तो त्रिज्या है आधा यानी आर बाई टू, तो पाई आर स्क्वायर का हो जाते आर बाई टू का स्क्वायर ऐसे हो जाते। अब यहाँ पर देखिए आंसर दोनों का अब निकाल दीजिए अनुपात, ये दोनों का ही अनुपात निकालिए, यही आपका आंसर। तो पाई से पाई खत्म कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर और रेशियो आर स्क्वायर नीचे दो दूनी चार होगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर चार इन्हें भागा तो गुना यानी चार रेशियो वन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा चार रेशियो वन। अगला देखिए कह रहा है कि वृत्त के अर्धवृत्त का परिमाप छत्तीस है तो त्रिज्या बताइए, तो आपको तो आंसर इसका याद है सात सात सेंटीमीटर। चलिए निकाल लीजिए वृत्त का अर्धवृत्त का परिमाप, देखिए यहीं पर दिल है ना, परिमाप होता है कितना जी, तो होता है इसका पाई आर प्लस डी होता है, ठीक है, पाई आर प्लस डी। तो यहाँ से जानते हैं क्या करिए, कॉमन लेके बनाइए तो जल्दी बनेगा, ठीक है, बराबर ये छत्तीस इधर लिख दीजिए, आर ले लीजिए कॉमन, तो पाई प्लस बचेगा टू, ठीक है, आर पाई का मान होता है बाईस बटे सात प्लस टू इजकल टू छत्तीस। अब यहाँ पर एलसीएम लीजिएगा तो ऊपर में छत्तीस और नीचे सात बचेगा। अब बताइए छत्तीस से छत्तीस खत्म, तो सात ने भागा ने गुना, यानी R is equal to seven centimetre. तो ऑप्शन नंबर आपका कौन हो जाएगा, देखिए आपका ऑप्शन कहाँ पर है, तो यहाँ पर आंसर आपका जो होगा seven centimetre, option number B जी बिल्कुल सही आंसर होगा। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल देखिए आपसे पूछ रहा है, ठीक है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर होता है, ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। वृत्त का व्यास इतना है तो इसका क्षेत्रफल पूछा है, तो त्रिज्या बराबर कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई का मान होता है बाईस बटे सात और आर का मान देखिए सात है तो सेवन का स्क्वायर, ये स्क्वायर से वो सात खत्म, बाईस सते चौहन्ना से एक सौ चौवन, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है यदि एक चक्का इतना चक्कर लगाता है और इतना किलोमीटर दूरी तय करता है, तो पहले मीटर में बदलिए तो हो जाएगा कितना, एक हज़ार से कर दिए गुना तो इतना मीटर हो जाएगा चक्कर। तो चक्के की त्रिज्या आपसे पूछ रहा है, ठीक है, तो 500 चक्कर लगाता है ना, तो एक चक्कर बराबर पहले आप निकाल लीजिए कितना होता है, ठीक है, ये 500 चक्कर है तो एक चक्कर बराबर क्या करेंगे, पूरा जो है दूरी में भागा दे दीजिए, ठीक, तो चलिए एक चक्कर में आप जानते हैं एक चक्कर बराबर ये हो जाएगा कितना, चौवालीस हजार भागा पाँच सौ, दो जीरो दो जीरो खत्म हो जाएगा, पाँच से इसको काटिए दीजिए, कितना होगा पनी अट्ठी चालीस, फिर यहाँ पर हो जाएगा पनी अट्ठी चालीस, ठीक है, यानी अट्ठासी आ जाएगा। आपको पता है एक चक्कर को हम कहते हैं two pi r equal to अट्ठासी आया। अब दो गुने बाईस बटे सात गुने आर हो जाएगा is equal to अट्ठासी आ गया। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, बाईस से काटिए, बाईस चौका अट्ठासी, दो से काटिए, दो दूना चार, यानी are is equal to जो होगा दो यानी सात भागा तेने सात गुना में, यानी सात दूना चौदह सेंटीमीटर इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। कैलकुलेशन बढ़िया से करिएगा, ठीक है, थोड़ा हम स्पीड में कर रहे हैं। कह रहा है कि यदि किसी वृत्त की त्रिज्या को दुगुनी कर दी जाए, ठीक है, तो पुराने और नए वृत्त का, तो यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से, आइए हल करते हैं। इन्हें हम लिख देते हैं पुराना वाला, आई है नया वाला, दोनों अलग अलग निकालेंगे। तो अगर ये आर है तो इसका जो परिधि हो जाएगा टू पाई आर, अगर ये वाला नया वाला टू आर है, दुगना कर रहा है तो हो जाएगा टू पाई आर का मान टू आर यहाँ भरेंगे। अब यह दोनों का रेशियो निकाल लीजिए, बोलिए two pi r, two pi r, ये हो गए एक, ये हो गए दो, यानी वन अनुपात आपका दो आंसर हो जाएगा। कहता अर्धवृत्त की परिमिति क्या होती है? अर्धवृत्त की परिमिति पाई आर प्लस डी या तो pi r plus two r, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। दो वृत्त का क्षेत्रफल इतना है तो त्रिज्या पूछ रहा है, तो बताइए चार और नौ का ये दोनों का वर्गमूलवा निकालिए ना, चार का वर्गमूल दो और नौ का वर्गमूल तीन, यानी दो अनुपात तीन, ऑप्शन नंबर बी कहलाएगा। अगला देखिए कर रहा है वृत्त की त्रिज्या है सात सात चौदह सेंटीमीटर, तो परिधि ज्ञात करिए। तो परिधि बराबर होता है टू पाई आर, बोलिए टू पाई का मान होता है बाईस बटे सात, और आर का मान कितना है तो चौदह है, सात से काटिए, सात दूनी चौदह, अब क्या हाथ कितना आ गया देखिए ध्यान से, बच्चों का अट्ठासी, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी सही है। क्षेत्रफल देल है, त्रिज्या पूछा, चार का वर्गमूल कितना होता है दो होता है, एक का वर्गमूल तो एक ही होगा, ऑप्शन नंबर कौन होगा बी हो जाएगा, दो अनुपात एक। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है दो वृत्त के परिधियों का अनुपात इतना है, तो आपको बोले थे ना जो परिधि है वही आपका त्रिज्या होता है, तो परिधि जो सवाल है वही आंसर, तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला कह रहा है वृत्त का व्यास अगर इतना है तो परिधिया उसका बताइए कितना होगा। तो वृत्त का व्यास पूछ रहा है तो त्रिज्या इक्वल टू सेवन हो जाएगा ना, ठीक है। अब इसका परिधि निकाल दीजिए, टू पाई आर, भले टू पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर का मान कितना है जी सेवन, सेवन सेवन खत्म, बै दूना चौवालीस आंसर, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा।
अगला प्रश्न, यदि वृत्त की त्रिज्या है उनचास तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा? तो क्षेत्रफल होता है pi r square, pi r square, pi का मान होता है बाईस बटे सात, आर का मान कितना देखिए ध्यान से, त्रिज्या आपका उनचास सेंटीमीटर दिया है ना, उनचास दे ले तो उनचास को आप दो बार ऐसे ऐसे गुना कर लीजिए, उनचास का स्क्वायर कर देते हैं। अब देखिए सत सत्ते उनचास, ठीक है, तो जगह एक सौ चौवन गुना उनचास, एक सौ चौवन गुना उनचास करिए। अब यहाँ पर देखिए आपको गुना करके कौन सा आंसर आ गया, देखो जैसे गुना करो नौ चौका छत्तीस, लास्ट में छः आना चाहिए, छः किस में, सिर्फ एक के गो में है, ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न करा कि अगर वृत्त की त्रिज्या को दो गुना कर दिया जाए, वृत्त की त्रिज्या को अगर दुगना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल कितना बढ़ जाएगा, ठीक है, कितना बढ़ जाएगा। चलिए अब इसको हम थोड़ा सा लॉन्ग में बना लेते हैं तो बढ़िया रहेगा। तो वृत्त की त्रिज्या को दुगना करने की बात कर रहा है, ठीक है, तो पहले त्रिज्या आर था, अब त्रिज्या हो गया है टू आर, ठीक है। तो पहले क्षेत्रफलवा था पाई आर स्क्वायर, अब क्षेत्रफलवा हो गया है टू, ये हो गया है पाई और आर के जगह पर टू आर का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए क्षेत्रफलवा अब निकाल लिए तो कितना हो जाएगा इजी, ये है देखिए हो गया कितना, दो दूना चार पाई आर स्क्वायर. अब जरा देखिए पहले क्षेत्रफल इतना, अब यह क्षेत्रफल इतना, वृद्धि हो गया ना, तो बोलिए वृद्धि बराबर कितना हो जाएगा, तो बोलिए फोर पाई आर स्क्वायर में घटा दीजिए पाई आर स्क्वायर, दोनों क्षेत्रफल को घटा देंगे एक दूसरे में, तब आएगा कितना, तो थ्री पाई आर स्क्वायर. अब इसका देखिए ध्यान से, वृद्धि प्रतिशत बराबर एक फार्मूला होता है, वृद्धि गुना सौ, वृद्धि गुना सौ बटा मूल मान, माने पहले वाला मान कितना है तो पाई आर स्क्वायर है। अब इससे इसे करेंगे तो हो जाएगा कितना, तीन सौ परसेंट। तो यही देखिए अक्सर विद्यार्थी गलत करता है, सोचेगा दुगना बढ़ा दिए तो टू हंड्रेड हो जाएगा, नाइन, तीन सौ परसेंट होगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए कहता है वर्ग का विकर्ण जो है सोलह रूट टू है, तो इसकी भुजा की लंबाई, तो देखिए वर्ग का विकर्ण इतना होले तो फार्मूला विकर्ण बराबर होता है रूट टू इंटू ए बराबर सोलह रूट टू, रूट दो से रूट दो खत्म, ए बराबर सोलह सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी सही है। अगला देखिए ध्यान से, घड़ी की मिनट की सुई इक्कीस सेंटीमीटर है तो त्रिज्या हो गया इक्कीस सेंटीमीटर, तो कह रहा है इसके द्वारा दस मिनट में रचा क्षेत्रफल, तो आपको पता है कि यहाँ पर एक मिनट बराबर होता है छः डिग्री, तो दस मिनट बराबर होगा कितना जी, तो छः गुना दस यानी दस छः साठ डिग्री, तो थीटा बराबर हमरा मिल गया साठ डिग्री। अब त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आपको निकालना है, तो फार्मूला तो आपको पता होगा कि त्रिज्यखंड का फार्मूला क्या होता है, तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। फार्मूला होता है, देखिए पाई का मान भी आपको भर ले है, फार्मूला होता है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर.
तो यहाँ पर करिए थीटा का मान हम साठ डिग्री लाए हैं तो साठ बटा तीन सौ साठ गुना पाई के मान बाईस बटे सात और आर का मान है इक्कीस, तो हो गया इक्कीस का स्क्वायर। अब देखिए छः छक छत्तीस, यहाँ से काटिए तीन दूना छः, ग्यारह दूना बाईस, तो हमारे पास आ गया ऊपर एक ग्यारह और नीचे आ गया सात, अब बचा नीचे कितना थ्री, इंटू हो गया इक्कीस गुना इक्कीस। अब देखिए सत्या इक्कीस से इक्कीस खत्म न हो गया, बचा ग्यारह गुना इक्कीस, तो ग्यारह गुना इक्कीस आपको पता है कि कितना होगा, तो एक है ना दो सौ इकतीस, तो दो सौ इकतीस हो जाएगा इसका सही आंसर दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ऑप्शन में देख लीजिए दो सौ इकतीस ऑप्शन नंबर सी है, दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला कहता है यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल इतना है तो इसका व्यास हमसे पूछा, तो क्षेत्रफल आप जानते हैं कि पाई आर स्क्वायर होता है, इसके बराबर एक सौ चौवन दिया हुआ है, तो पाई का मान देखिए से बाईस बटे सात है और आर हमें पता नहीं है, तो एक सौ चौवन यहाँ पर डाल देंगे। अब कहते बाईस सते चौहन्ना से, अब यहाँ पर देख लीजिए से R square is equal to seven into seven, ये भागा इधर जाके गुना हो गया जी। अब ये स्क्वायर कर देंगे तो ये क्या होगा, रूट में ऐसे चल जाएगा ऐसे, तो बराबर सेवन हो जाएगा। अब आपसे देखिए व्यास पूछा तो व्यास बराबर होता है त्रिज्या का दुगना, तो ये सेवन है तो व्यास बराबर कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह, यानी ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसके बाद हम लोग चलेंगे क्या, तो इसके बाद हम लोग चलेंगे चैप्टर बाय चैप्टर करके इस प्रकार से चलेंगे आगे, क्वेश्चन बैंक वाला पूरा देखेंगे।